Rahul Gandhi ने सरेआम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को घसीटा तो भाजपा में मचा बवाल। कांग्रेस नेता Rahul Gandhi किसी न किसी मुद्दे को लेकर केंद्र सरकार को घेरते रहते हैं, फिर चाहे वो किसान आंदोलन हो या पेट्रोल, डीजल, गैस सिलेंडर की महंगाई हो या फिर पेगासस का मुद्दा हो। लेकिन इस बार Rahul Gandhi ने चीन मुद्दे को लेकर ट्विटर के जरिए ट्वीट कर मोदी पर जबरदस्त हमला बोला है। बता दें कि Rahul Gandhi ने ट्वीट में लिखा, मोदी जी व उनके चापलूसों ने हजारों किलोमीटर भारतीय भूमि चीन को सौंप दी है, हम इसे कब वापस हासिल कर रहे हैं। Rahul Gandhi के इस ट्वीट पर जनता भी कहां चुप रहने वाली थी और भाजपा को धोना शुरू कर दिया। एक ट्विटर यूजर कोमल शर्मा लिखते हैं कि हमारा देश हमेशा भारतीय सेना के साथ खड़ा था और खड़ा रहेगा, लेकिन मोदी जी के खिलाफ कब खड़े होंगे? चीन से हमारे देश की जमीन कब वापस लेंगे? मोदी जी चीन का नाम लेने से डरते क्यों हैं? वहीं एक और यूजर लिखते हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कायर हैं, मोदी और उनके चापलूस चीन से डरते हैं, ये लोग चीन का नाम तक नहीं ले सकते हैं। नरेंद्र मोदी ने 11 बार चीन की यात्रा की है, 9 बार गुजरात के मुख्यमंत्री के रूप में और 2 बार प्रधानमंत्री के रूप में। उसका परिणाम क्या निकला? हैशटैग सरेंडर मोदी। तो वहीं एक और यूजर अजय कुमार लिखते हैं, चाइना के लद्दाख पर कब्जे के बाद भी मोदी ने 1200 करोड़ का कर्ज लिया। चाइना से ऐसा कौन सा देश है दुनिया में अपना जमीन गंवाने के बाद भी दुश्मन से पैसा लेगा? ऐसे में इस पूरे मामले में आपकी क्या सोच है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और साथ ही अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाएं ताकि देश और दुनिया की सारी खबर आप तक पहुंचाई जा सके।